जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। मैं हूं आप सभी का Raja गुप्ता। साथियों, आज के news एनालिसिस में हम बात करेंगे नेमप्लेट विवाद के बारे में। साथियों, ये जो खबर है पूरे भारत में चर्चा का विषय बनी हुई है और सुप्रीम कोर्ट ने अपना यहाँ पे सुप्रीम फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, आइए जानते हैं डिटेल से, और आखिरी नेम प्लेट विवाद है क्या, मैं आपको सारी बारीकियां यहां पर समझा दूंगा बहुत ही शॉर्ट में। तो साथियों, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे देखिए फैसला किया है कि जो दुकानदार है उनको यहाँ पे अपनी पहचान बताने की कोई जरूरत नहीं है। दुकानदारों को अपनी आइडेंटिटी बताने की जरूरत नहीं है। दुकानदारों को अपने मोबाइल नंबर, ये सारी जानकारी अपने दुकान के सामने प्रदर्शित करने की जरूरत नहीं है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने ये यहाँ पे फैसला दिया है। इसके अलावा दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है, निर्देश दिया है उत्तर प्रदेश सरकार को, उत्तराखंड सरकार को, और यहाँ पे एमपी सरकार देख रहे हैं और दिल्ली, यहाँ पर इन सभी जो राज्य आप देख पा रहे हैं इन सबको निर्देश दिए कि ऐसे कोई भी कानून ना लागू करे जो कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन करते हो, हमारे संवैधानिक जो प्रावधान है उसका ये उल्लंघन करते हो, उसका वायलेशन करते हो। और यहाँ पर सख्त निर्देश दिए हैं कि ऐसा कोई भी कानून बाध्यकारी नहीं होना चाहिए। साथियों, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है, यहाँ पे दुकानदारों को निर्देश दिया है कि अगर दुकानदारों को फॉलो करना है तो यहाँ पे दो चीजें उनको फॉलो करनी है। अपने दुकान के सामने उन्हें यह बताना होगा कि वो जो भोजन प्रदान कर रहे हैं, वो जो फूड प्रदान कर रहे हैं, वो वेजिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन है, यानी मांसाहारी या शाकाहारी। ये जरूर यहां पर ध्यान देने वाली बात है दुकानदारों के लिए, ये यहां पे निर्देश दिए हैं। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि जो हाइजीन मेंटेन करना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी आप अपने आसपास स्वच्छता रखें, साफ सुथरा रखें, ये सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बात कही है। साथियों, अगली सुनवाई 26 जुलाई को होनी है। यहाँ पे जो राज्य की सरकारें हैं उनसे यहाँ पे जवाब मांगा गया है और उसके जवाब जो आएंगे उस हिसाब से जो भी फैसला होगा 26 जुलाई के बाद एक बार और वापस से यहाँ पे सुनवाई होगी। क्या डिसीजन होगा वो फिर मैं आपको यहाँ पे समझा दूंगा, मैं आपको बता दूंगा, 26 जुलाई के बाद की बात है, ठीक है। साथियों, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सभी श्रद्धालुओं को देख रहे हैं। अभी जुलाई का महीना है, ये सावन का महीना होता है और यहाँ पर बाबा भोलेनाथ को जल चढ़ाने के लिए लाखों की संख्या में जो श्रद्धालु होते हैं वो यहाँ पे जल चढ़ाने के लिए निकलते हैं और बहुत बड़ा एक महोत्सव की तरह होता है, बहुत ही उल्लास के उल्लास के साथ मनाया जाता है। दोस्तों, जो इनकी कांवड़ यात्रा होती है ये हजारों किलोमीटर की होती है और जिस रास्ते से जाते हैं वहां पे आपको बहुत सारे दुकान, बहुत सारे स्टॉल्स देखने को मिलेंगे। तो कुछ दुकानें यहाँ पे हिंदुओं की होती है, कुछ दुकानें यहाँ पे मुस्लिमों की होगी, कुछ जैन, अलग-अलग धर्मों की दुकानें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो जो विवाद छिड़ा है वो समझते हैं आखिर इतना बड़ा विवाद क्यों बना। हाल ही में यूपी सरकार ने यहाँ पे फैसला सुनाया। यूपी सरकार ने यहाँ पे कहा कि जो भी दुकानदार जो कांवड़ यात्रा के अगल-बगल दुकानदार स्टॉल्स लगाए हुए हैं उनको अपना नाम बताना पड़ेगा, उनको अपनी पहचान बतानी पड़ेगी।
उदाहरण के रूप में आप यहाँ पे एक फल वाले को देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे पहले फल वाला तो नाम लिख के तो नहीं बताएगा कि मैं ये हूँ, ये हूँ, मैं हिंदू हूँ या फिर मैं मुसलमान हूँ, लेकिन आदेश के बाद यहाँ पे लिखा है आरिफ फल। तो दोस्तों जब ये आरिफ फल लिखेगा तो हो सकता है कि बहुत सारे जो हिंदुओं की भावनाएं आहत हो जाएं और ये भी हो सकता है कि कुछ लोग खरीदें, पर मोस्टली ऐसा केसेस होता है कि यहाँ से जो हिंदू होंगे वो यहाँ से परचेज नहीं करेंगे, ऐसा होता है, ठीक है, बहुत ही ऐसी बार केस देखने को मिलता है। तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पे इनकी इकोनॉमी जो होगी वो खराब हो जाएगी, ठीक है। जो अल्पसंख्यक लोग हैं, जो माइनॉरिटीज हैं मुस्लिम, उनके यहाँ पर उनके धंधे पे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ेगा। दोस्तों इस जब ये फैसला यहाँ पे लगाया गया तो एक बहुत बड़ा विवाद छिड़ गया। जितने भी नेता थे, जो पक्ष विपक्ष के नेता थे, एक दूसरे के ऊपर आरोप और प्रत्यारोप लगाते रहे। दोस्तों यहाँ पे भाजपा कहती है कि अगर हमने जो फैसला लागू किया है तो इसके पीछे तर्क वो देते हैं कि हिंदू जो आस्था है उस पर किसी प्रकार का ठेस ना पहुंचे, यानी ऐसा ना हो कि कहीं वो मुस्लिम की दुकान में चले जाएं और उनको नॉनवेज परोस दिया जाए जब वो कांवड़ यात्रा कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो विपक्ष है, विपक्ष यहाँ पे कटाक्ष करता है, विपक्ष यहाँ पर घेरता है, भाजपा को बोलता है, यानी कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं वो बीजेपी के अगेंस्ट बोलते हैं, बोलते हैं कि अगर ऐसे फैसले सरकार लागू करेगी तो जो हिंदू मुस्लिम के बीच में जो सद्भाव है, जो भाईचारा है, जो प्रेम है, वो यहाँ पे उसके बीच में अंतर आएगा। और ये जो होगा, हो सकता है कि कहीं पे हिंसा भी हो जाए, कहीं पे वॉयलेंस हो जाए। तो ये सारी चीजें हमें देखने को मिली जब से ऐसे फैसले यहाँ पे लागू हुए हैं। साथियों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो पिटीशन था, यानी जो याचिका थी, एक यहाँ पे एनजीओ ने दायर की थी, इसका नाम है association for protection of civil rights, ये नाम की एनजीओ है। इन्होंने याचिका दायर की सुप्रीम कोर्ट में, कहा कि ऐसे आदेश ऐसे आदेश से हमारी सोसाइटी में डिफरेंस आएगा, हमारी सोसाइटी पे बहुत बुरा असर पड़ेगा और माइनॉरिटीज की जो इनकम है उनके ऊपर भी प्रभाव पड़ेगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बहुत सारे वकील की दलीलें सुनी हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सुप्रीम कोर्ट की दो लोगों की बेंच थी जिन्होंने यहाँ पर आज यहाँ पे निर्णय दिया, डिसीजन दिया, फैसला सुनाया है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जस्टिस ऋषिकेश रॉय ये हैं और दूसरे हैं यहाँ पे जस्टिस एस वी एन भाटी। यहाँ पर इन दोनों ने मिलकर के फैसला सुनाया, अपनी यहाँ पर राय दी और फैसला सुनाया, दलीलें भी सुनी हैं। आइए जानते हैं कि क्या-क्या दलीलें पेश की गई हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये सीनियर एडवोकेट है सी यू उदय सिंह, इन्होंने दलीलें क्या-क्या पेश की वो मैं आपको बता रहा हूं। तो साथियों उन्होंने कहा कि जो राज्य सरकार है वो जबरन जबरदस्ती यहाँ पे जो स्टॉल्स लगा रहे हैं उनका नाम, उनका मोबाइल नंबर प्रदर्शित कर रही है। होना ये चाहिए कि दुकानदार जो है वो ये बताए कि फूड आइटम्स वो क्या दे रहे हैं, क्या खाना परोस रहे हैं, उसकी डिटेलिंग होनी चाहिए। लेकिन राज्य सरकार जबरन उनका नाम, मोबाइल नंबर अपने दुकान के सामने लगवा रही है, ठीक है। और बहुत जगहों पे देखने को मिल रहा है, इन्होंने दलील दी जैसे उत्तराखंड में, जो इनको फॉलो नहीं कर रहे तो उनके ऊपर जुर्माना भी ठोका जा रहा है। दो हजार रुपए, पांच हजार रुपए का जुर्माना ठोका जा रहा है। इन आम आदमियों को, आम आदमियों के ऊपर क्या असर पड़ेगा, ठीक है। ऑलरेडी दो हजार पांच हजार रुपए का ट्रांजैक्शन नहीं होता एक दिन का, और उनको दो हजार पांच हजार रुपए जुर्माना यहां पर देना पड़ेगा। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा है कि पुलिस का केवल काम ये होना चाहिए कि सही चीजें परोसी जा रही कि नहीं, फूड की क्वालिटी कैसी है। ये फैसला नहीं होना चाहिए कि हिंदू यहाँ पे सप्लाई कर रहा है या फिर मुस्लिम यहाँ पे सप्लाई कर रहा है, जो भी इंपॉर्टेंट आइटम्स है। तो जांचने का अधिकार जो है वो है, वो है, लेकिन पुलिस का ये अधिकार नहीं है क्योंकि हिंदू बेच रहा है या फिर मुस्लिम बेच रहा है, और जबरन यहां पर हम वसूली नहीं कर सकते। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप सिंघवी जी को देख रहे हैं, बहुत बड़े सीनियर नेता हैं ये भी, और साथ ही साथ एडवोकेट हैं। इन्होंने बहुत सारी दलीलें यहाँ पे पेश की और कहा है कि जो याचिकाकर्ता है, जिन्होंने यहाँ पर कहा है कि ऐसे फैसले वापस लेने चाहिए, तो उन्होंने कहा है कि हमारी आर्थिक मौत है, हमारे बीबी बच्चों का क्या होगा। जब कांवड़ यात्रा निकलती है तो लाखों श्रद्धालु जाते हैं, कुछ ना कुछ वो खरीदते हैं उस रास्ते में, तो ऐसे तो उनके घर की जो राशन है वो कैसे चलेगा, उनका घर का काम कैसे चलेगा। और दोस्तों अभी बहुत सारे केसेस अभी यहाँ पर देखने को मिले हैं कि जो मुस्लिम कर्मचारी थे, जो हिंदू के, जो हिंदू ओनर के अंडर पे काम कर रहे थे, तो उन मुस्लिम कर्मचारियों को भी नौकरी से निकाल दिया गया। ये सारी दलीलें पेश की गई सिंघवी जी के द्वारा। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर फैसला दिया है। अब दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने क्वेश्चन पूछा था कि आप ये बताइए कि जो आदेश दिया गया है, यानी यूपी सरकार ने जो यहां पर बोला है वो प्रेस का बयान है या फिर आदेश है, ठीक है, ये पूछा गया था। तो यहां पर जो सिंघवी जी थे उन्होंने कहा कि ये जबरन इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली जो है आदेश जो है लागू कराए जा रहे हैं, पालन कराए जा रहे हैं, जिसकी वजह से लोग बहुत ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान हो रहे हैं, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे भाटी जी को देख पा रहे हैं जो दूसरे जज हैं, इन्होंने कहा, इन्होंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया। इन्होंने कहा कि मैं केरल में एक जगह खाना खाने गया और वो जानते हैं कि एक रेस्टोरेंट यहाँ पे हिंदू का है, एक रेस्टोरेंट मुस्लिम का है, लेकिन उन्होंने मुस्लिम रेस्टोरेंट में जाकर के खाना खाया। और मुस्लिम रेस्टोरेंट में इन्होंने खाना क्यों पसंद किया, क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा साफ सुथरा था, बहुत ज्यादा स्वच्छता था, वो जानते थे, वो इंटरनेशनल हेल्थ हाइजीन मेंटेन करते हैं जो वहां के रेस्टोरेंट मालिक हैं। तो ये कहना चाह रहे थे कि ये इंपॉर्टेंट नहीं कि हिंदू आपको खाना परोस रहा है या फिर मुस्लिम, इंपॉर्टेंट ये है कि आपको सही क्वालिटी का खाना मिलना चाहिए, चाहे वो किसी धर्म का हो, ठीक है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे पारसी हो। तो ये, ये कह रहे थे और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे फैसले यहां पर सुनाए हैं, ठीक है। दोस्तों इसकी शुरुआत कब से हुई, तो अभी हाल ही में यूपी के मुजफ्फरनगर में इसकी शुरुआत हुई है। मुजफ्फरनगर में सबसे पहले लागू किया गया, आदेश दिया गया यहाँ पे जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्य योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा, फिर इसे पूरे यूपी में लागू कर दिया गया था।
इसके अलावा इन्होंने एक और चीजों पर बैन लगाया था, यूपी में हलाल सर्टिफिकेशन वाले उत्पादों की बिक्री पर भी बैन लगाया था। दोस्तों हलाल प्रोडक्ट वो प्रोडक्ट होते हैं जो कि केवल मुस्लिम यूज करते हैं, हिंदू यूज नहीं करते हैं। तो दो बड़े आदेश अभी यहाँ पर जारी किए थे राज्य सरकार ने और इनको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया और इसे यहाँ पे अभी रद्द कर दिया है। आगे क्या होगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, 26 के बाद जो सुनवाई आएगी। दोस्तों अभी एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है कि ये कांवड़ यात्रा क्या है और कांवड़ यात्रा क्यों निकाली जाती है, भगवान शिव को जलाभिषेक क्यों किया जाता है। मैं आपको सारे प्रश्नों का उत्तर दूसरे वीडियो में दूंगा, तो आप चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इसके बारे में नॉलेज हो। और ऐसे हम बहुत सारे ज्वलंत मुद्दे लाते रहेंगे और आपकी जो जनरल नॉलेज है, जनरल अवेयरनेस है और जो अभी हमारे देश और विदेशों में मैटर चल रहे हैं उन सब के बारे में आपको नॉलेज होता रहे। एक क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश की कितनी संख्या है, इसका आंसर आप सभी को मुझे कमेंट बॉक्स पे देना है। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि हमारी बहुत ही बेहतरीन मंथ वाइज ई बुक हमने लॉन्च की है जो आपको स्टडी कर एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। आपको स्टडी कर एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। आप यहाँ पे स्टडी कर एप्लीकेशन को देख पा रहे हैं। स्टडी कर एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पर ई बुक सेक्शन में जाएंगे तो हर महीने की ई बुक आपको मिलती है जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगी। अब मैराथन क्लास जो मैं लेता हूँ उसकी पीडीएफ आपको यहाँ पे मिलेगी। ईयरली ई बुक भी आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई जा रही है। मैराथन क्लास पीडीएफ। इसके अलावा दोस्तों बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की यहाँ पे और टेस्ट पास भी हमने लॉन्च किया है। टेस्ट सीरीज में आप हर मंथ के टेस्ट को यहाँ पर दे सकते हैं। Raja Gupta current affairs हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लेना ताकि आपको ऐसे अमेजिंग वीडियोस मिलते रहे, नोटिफिकेशन मिलते रहे और हम इंपॉर्टेंट सेशन के साथ फिर आएंगे। और don't forget to subscribe, like, share and comment. जय हिंद, जय भारत।